कैसे जन्म हुआ क्रिष्ण का भक्तो आज बताते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इत छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते देव की कहुआ वासु देव से विवा कंचाला छोडने को बड़ा उत्सा हुई जो आकास वाणी चोक गया था आठवा जो पुत्र होगा तुझे मारेगा रथ रोक मारने को हुआ तैयान वासु देव डर गए देख तलवार तुमको मैं दे दूँगा जो होगी संतान देता हूँ वचन करो विंत सुईकाल कंस कसाई उन दोनों को कैद बीच डलवाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते जो भी पुत्र होता उसे कंस देता मार असुरों का कम नहीं होता अत्याचार सातवे गरब में प्रभुसेस आये थे योग माया ने तो कर दिया चमतार देव की के आठवे पुत्र भगवान पहरा ज्यादा करो बोला कंस बलवान भादो मास कृष्न पक्ष अश्ट मी आए ठेक आधि रात का समय सुन साल विश्णों जे स्रे क्रेश्न बनकर बाले रूप में आते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते क्रिश्ण बोले नंद घर मुझ को ले जाओ ये शोदा को कन्या होई उसको ले आओ कन्या का है रूप मेरी योग माया है काम ना हो पूरी हरी हरी तुम गाओ सूप में उठा के हुए चन्ने को तयार घोड़े बेच सो गए सारे पहरे दार हत कड़ी बेडी ताले सब खुल गए वासुद पहुच गए यमुना के पार विश्ण जी को छोड़ा गोकुल कन्या को ले आते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इत चोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते कंस को पता जो लगा दोड़ा वो आया कन्या को पठकना पत्थर पे चाहा कन्या छुटी हाथ से पहुची आकाश अश्ट भूजी देवीरू उसे दिखलाया तुझे जो मारेगा कहीं हुआ उत्तपन कन्या की बात सुन के कंस हुआ सुन जितने भी बालकों ने लिया है जनम मरवा डालो सबको ऐसा बना लिया मन पापी मनुस का काम यही है निस्तिन पाप कमाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते क्रिस्न जी की छठी जब मनाई जा रही मंगल गित और थे जो मिलके गा रही अस्तनों पे विश्व लगा पूत न आई क्रिस्न जी को दूद पिलाना चाह रही क्रिस्न जी को दूद पिलाना चाह रही दोद में उठा के जो कराया अस्तन पान दुष्ट भाव जान गए क्रिश्न भगवान क्रिष्ण जी की भक्तों ये पहली लीला थे साथ साथ दूद के वो पीने लगे प्राण छट पटा के मरी पूतना लीला हरी रचाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इतन छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते कंज ने फिर भेजा आसुर तनावत नाम कृष्ण को मार ना है सोपा ये ही काम बन के बवंडर अपने संग ले उड़ा कृष्ण जीने मारा गीरा जमी पे धड़ा इक दिन ये शोगा गोदिली ये बैठी थी सुन्दर मुख ललला का देख रही थी सारे लोक मुख में दिखाई दिये थे साक्षात हरी है ये चौक पड़ी थी साक्षात हरी है ये चौक पड़ी थी दिखिला आए क्या खेले प्रभु जी कोई समझे न पाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते महेरी सिगर्ग जी ने रखा जब नाम रोहिणी के ननन प्यारे स्री बले राम जल भर मेग जैसे साओं ले ठेरे यशोदा के लल्ला प्यारे स्री खन शाम स्याम बले राम खेले नंद के भवन घुटनों के बले चले सारे ही आंगन धोल पान की चल में सन सन से सुन्दर कला देख आनंद मगन कभी रूठ ते कभी खीज ते नन्द जी खूब मनाते एक छोटी सी कथा सुनाते पावन कथा सुनाते एक छोटी सी कथा सुनाते एक दिन काना जीन मित खाली थी माईया ने तो हाथ में छाड़ी उठाली थी काना बोले माईया मैंने माटी ना खाई एक लीला प्रभुजी ने और रचाली थी गोपिया तो कृष्ण जी को बढ़ा चाती थी मोहन उनके घर आये रीज जाती थी काना जी भी उनकी मटकी फोल देते थे माखन चोर मोहन को वो बत लाती थी ठीके से वो लेकर माखन बंदरों को भिखिलाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते एक रोज मैया जी को गुसा आया था उखल से मैं बांद दूंगी ये चाहा था रसी कभी छोटी कभी बड़ी हो जाती प्रिस्न जी की लीला कौन जान पाया था नंद भवन आई फल बेचने वाली भान लात शाम पर अंजली खाले फल वाले खोब सारे फल दे गए घर जाके देखा हुई बात निराली फल की टोकर भरी रतनों से ऐसा सुख पहुचाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते दोकुल में आसुर करते बढ़ा उत्त पात व्रिन्दावान जाब से नंगोपों के साथ खिस्न की उमर जब साल होए तीन बच्छड चरान जाते नित परभाद बच्छड चरान जाते नित परभाद वंशी और छाड़ी लगे कर में सुन्दर खिस्न कनाई सोणे मोर पंक धर चंचल से बच्छड और चंचल ग्वाल सब को हसात शाम खेल खेल कर सब को हसात शाम खेल खेल कर मित्य नया नया छल रच्चते थे कंस बाज न आते एक छोटी सी कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इत्य चोटी सी कथा सुनाते आवन कथा सुनाते कंस का सेवक बच्छा बनने के आया कृष्ण को मार डाल उसने चाहा देखते ही शाम सुन्दर गए पहचान पैर उसे पठका जिन्दा रहे न पाया फिर आया बका सुर करने को वार पूतना का भाई था ओ बड़ा होश यार चल न सकी थे उसकी कोई भी माया चोच में जुलेने लगा दिया उसे माल कंस के भीजे दाना उसे मोहन न घब राते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते एक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते कंस का मित्र एक और मायावी ब्रिज में आया था वो छल थी चाहे गोप बाल को को लेके जाता गुफा में चाल उसकी जान गए कृष्ण कनहाई ब्यो मसुर से कहां डत नंद के लाला पोनी का समय तो नहीं टलता तला बाल लिलक्स जिन ऐसी दिखलाई मार मार थपडगु से मार ही डाला अजिगर बना जब दैत आघा सुर मोहन मार गिराते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते एक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते ब्रम्ह जी के मन में आया था विचार बच्छडे चुराए कई नहीं दो चार कृष्ण की परिछाओ लेने आये थे लेकिन अंद लाल आगे गए खुद हाल धेनु का असुर भी तो चलने आया चाल देख रहे बल राम संग नंद लाल पेड़ों पेपटक कर मार डाला था राम शाम बन गए असुर का काल ग्वालों संग वो खेले जिसको देवतशिष जुकाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते शाम जी जो नाच देथे हो गया मगन बचो वाले खेल खेले प्रेम की लगन मोर बन नाचे कभी मेडक बनते गईया भी चाराते सारा दिन रहते वन बन की भयानक आग शाम गए पी डर की तो बात कभी दिल में न थी कालिया नाग पर कूद पड़े थे दुष्टो को माफ दो किया न कभी जब जी चाहता यमोना किनारे मुरले मधुर बजाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते अदो भुत वनसी का बजान लगता ग्वाल बाल सब करिजान लगता पेडों से रसधारा बहने लगती मोर मुक ठारी तो दिवाना लगता विप्रनारिया जोले आई पकवान दर्शन कर मोहन के लोटी मुसकान क्रिष्न की लिला को तो क्रिष्न ही जाने कैसे कोई जान पाए आम इनसान अपने चाहने वालों कोटों कभी नहीं तरसाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इंदर की पुजा स्री कृष्ण ने देखी गोबर्धन की पुजा करो गोपो से कही ऐसा देख इंदर बड़े को धित हुए साथ दिन बादल बरसे बरसा ना रुकी गोबर्धन उंगली पे उठा लिया था वरसा से सब को बचा लिया था इंदर को वरसा बंद करनी पड़ी थी खेल तो मोहने रचा लिया था गोबर्धन की पूजा तब से हम सब करते आते एक छोटी सी कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इंदर का रंग समझो उड़ गया था जितना गर्व था वो जड़ गया था कामधेन कहें मेरे इंदर आप हैं तब से ही गोविन नाम पढ़ गया था नंद बाबा या मुना में कते असनान दूत जो वरुण का उसे था गुमान नंद जी को वरुण लेके गया मोहन जब पहुँचे फिर चाहे छामादान कदमों में गिर्वर्ण देवता बार बार शर्माते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते आवन कथा सुनाते बनसी जो बजाई शाम द्रिंदवन में जुम ओठी गोपिया तो सभी मन में घर द्वार छोड आई शाम जी के पास सच्या प्रेम दोड रह मन तन में रास नित करने लगे सभी एक साथ सबने परस पर थाम लिया हाथ जितनी भी गोपि संग उतने ही शाम शाम सुन्दर करे देखो कैसी करमात अजिगर से नंद बाबा छुडाए ठोकर शाम लगाते एक छोटी से कथा सुनाते पावन कथा सुनाते इत चोटी सीत था सुनाते, आवे मुड़ा था सुनाते कंस ने तो खाई हुई एक ही कसम, कृष्ण जी को मार कर लेना मुझे दम देव की का पुत्र कृष्ण कहा नारद ने, तब से तो बढ़ गया और ज़ादा गम अकृरूर भेजा जाओ मत्र ले आओ, हुक्म है हमारा अमना देर लगाओ कंस का संदेश लेके ब्रज में आए, कृष्ण बोले अकृरूर तुम ना घबराओ अकृरूर बोले कंस कसाई, तुम्हे मार ना चाहते एक छोटी सी कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते इतु छोटी सी कथा सुनाते, आवन कथा सुनाते मथुरा में पहुच गए शाम बाले राम, धोबी कातो कर दिया काम तमाम दरड़ी पे कृष्ण जी ने कृपा बड़ी की, घर गए माली के सुधामा जिसका नाम कंस का धन उस भी तो तोड़ ही डाला, कंस ने ही भेजा फिर हाथी मतवाला सोड से पकड कर मार गिराया, मुष्टिक और चाडुर मार नंद के लाला मल युद में हुई हार देख के, कंस ही लड़ने आते एक छोटी से कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते इक छोटी से कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते कंस ने चली जितनी चली सका चाल, कृष्ण के आगे उसकी गली नहीं डाल सारे हथियार उसके फेल हो गए, कंस को मार दिया बन कर काल कारागार पहुँच गए खोले बंधन, अपने माता पिता जी का किया वंदन आसुओ की धारा वहां बह चली थी, पापको मिटाने आए नंके नंदन कमल सिंग मेरे गुरु करण सिंग मुझे को ग्यान सिखाते एक छोटी से कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते एक छोटी से कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते एक छोटी से कथा सुनाते, पावन कथा सुनाते